आज मैं Palak pakora बनाने जा रही हूँ तो आप लोग वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे मैं पालक पत्ते को अच्छे से धो करके साफ़ करके ले ली हूँ और बारीक काट करके ले लेना है हमें। तो यहाँ पे मैं काट करके ले ली हूँ तो काट करके सबसे पहले ले लेना है, साग को अच्छे से धो लेना है। यहाँ पे आधी चम्मच मैं जीर डाल दी हूँ, जीरा डाल देना है और आधी चम्मच हम अजवाइन डाल देंगे, हाथ पे रगड़ करके अजवाइन डाल देना है इसमें। आधी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देना है, आधी चम्मच मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधी चम्मच हम जीरा भुनी हुई जीरा पाउडर डाल देंगे। तीन चार मैं हरी मिर्च काट करके ले ली हूँ, तो तीखा आप लोग अपने हिसाब से कम ज़्यादा डाल दीजिएगा। अब इसमें हम बेसन डाल देंगे। तो दो चम्मच में बेसन डाल दी हूँ, दो चम्मच हम चावल की आटा डाल देंगे। नमक डाल देना है स्वाद अनुसार। अब इसे हम अच्छे से हाथ से मसलते हुए मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को। इसमें पानी नहीं डालना है, पालक की पानी से ही हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है। जैसे भी शेप में हम बनाएंगे ये बन जाएगी आसानी से। तो बस हमें इतना ही डालना है, ज़्यादा नहीं बेसन और चावल के आटा डालना है। तो अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब इसे हम थोड़ी सी ले लेंगे और टिक्की शेप में बना लेंगे, या आप गोल गोल भी बना सकते हैं। तो देखिए ये आसानी से टिक्की शेप में बन गई। तो ऐसे हमें बना करके तैयार कर लेना है, ना ज़्यादा मोटा तैयार करेंगे ना बिल्कुल पतला करना है। थोड़ी सी हम पालक हाथ में ले लेंगे और इसे हम गोल कर लेंगे। फिर दोनों हाथ के बीच में हम इसे रख करके थोड़ा थोड़ा दबा देंगे, तो ये आसानी से बन जाएगी। तो ये देखिए टिक्की शेप में बन के तैयार हो गई है। तो ऐसे हमें सारी बना करके पहले तैयार कर लेना है। तो सारी मैं बना करके तैयार कर ली हूँ। गैस पे एक कढ़ाई में मैं तेल गरम होने के लिए रख दी हूँ। तो तेल हमें गरम कर लेना है। तो तेल गरम हो चुकी है। अब इसमें एक एक करके हम इसमें डाल देंगे।
अब तुरंत इसे नहीं पलटना है, जब थोड़ी सी ये नीचे से सिक जाए उसके बाद इसे पलट देना है। तो देखिए नीचे से ये थोड़ी सी सिक चुकी है, तो अब हम पलट लेंगे तो एक भी टूटेगी नहीं है। अब दोनों तरफ से हम पलटते हुए इसे तल लेंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे तलना है, हाई फ्लेम पर नहीं तलना है। तो ऐसे हम दोनों तरफ से पलटते हुए इसे तल लेंगे। ये देखिए अच्छे से ये पक चुकी है। तो इतना हमें हल्का ब्राउन, लाइट ब्राउन करके तल लेना है। तो बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बन के तैयार होती है। तो देखिए कितनी अच्छी ये बन के तैयार हुई है। अब बाकी जो बचे हैं वो भी हम बना करके ऐसे ही तैयार कर लेंगे। एक बार में कढ़ाई में जितनी चार पाँच आए तो चार पाँच डाल करके तल लेना है। तो देखिए ये भी नीचे से सिक चुकी है थोड़ी सी, तो अब हम दूसरी तरफ पलट लेंगे।
Email.
तो इस तरीके से आप लोग बनाएंगे तो ये बिल्कुल भी ना चिपकेगी ना टूटेगी। तो देखिए मैं सारी पकौड़ा बना करके तैयार कर ली हूँ। कितनी अच्छी ये पकौड़ा बन के तैयार हुई है, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही सुंदर। तो एक बार आप लोग मेरे तरीका से ज़रूर बनाइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।